हलो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने प्ले स्टोर से पूरा जो सर्चवल हिस्ट्री है उसको कैसे डिलीट करें प्रमानेंटली बहुत इजी मैथड है बहुत आदमी कोश्टन किया था यह चीज इसलिए मैं इसका वीडियो बना रहा हूँ आज का ओके तो सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना थी यहांपर हैं आप को देखना है कि हमनों का सर्च इंजल में जो सर्च फुर एप हैम सै नियहां चैने कि मेरा क्या-क्या सर्च किय pops है उस्को यहां से करें इससी करेंगे उसी के बारे मैं भी आपको बतानेवाला आ rage वहां सारा दोस्त मेरा भी क्या काता है कि इसको कैसे डिलिट करें। बहुत सारा उपर में क्लिक करना है उसके बाद इस टाइप का इंटर्फिस आजाएगा। यहां पे आपको बहुत सारा option मिल जाएगा जिसमें manage application and devices, offer a notification, payment and subscription हमको settings में जाना है settings में जाने के बाद देखिए उपर में एक option आ रहा है general का इसमें account preferences notification इसी पे click करना है यहां पे click करके और बहुत सारा option मिल जाना है यहां पे हमको general में जाके account and device preferences में जाना है यहीं से मेरा जितना भी history list है ना क्या गयता है searchable history list वो यहीं से मेरा delete होगा देखिए मेरा account and devices preferences में click किए यहां पे हम थ्लो सा scroll down करके यहां पर देखिए पहला history की नीचे देखिए पहला option जो आ रहा है clear devices search history clear wish list अब जो wish list में अब कुछ applications वगेरा रखे होगे उसको clear करना है यहां से clear कर सकते हो यहीं बेटा प्रोग्राम यह सब अभी जूरत नहीं है हमको clear device search history में जाना इसी पर click करना है यहां पर देखिए all searches that you are made in pay on this device will be removed यहां से हम clear history कर देते हैं देखिए मेरा पूरा का पूरा यहां से जो भी हम search किये हुए थे सारा का सारा डिलीट हो जाएगा ओके अभी मैं आपको प्रूव दिखाता हूँ जिसे में search for application अगया हम इस पे हम click करेंगे कि मेरा जितना भी searchable में था न चार पांच वो सब डिलीट हो गया देखिए यह simple तरीका है आप अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सबस्क्राइब जरूर कर देना और शेयर भी कर देना भाई थेंक यू